नमस्कार, thinQ360 में आपका स्वागत है और आज चर्चा करने के लिए बहुत सारे मुद्दे हैं। हमारे वरिष्ठ साथी और राजनीतिक विश्लेषक प्रदीप बिदावत ने जैसा कि पिछले वीडियो में कहा था कि यकीनन भारतीय जनता पार्टी jaipur सीरियल ब्लास्ट के इस पूरे मुद्दे को चुनावी मुद्दा बना सकती है और आज कुछ ऐसा ही हुआ। भारतीय जनता पार्टी ने इस मुद्दे पर एक बड़ा धरना प्रदर्शन किया। cp joshi बतौर प्रदेश अध्यक्ष पहली बार भारतीय जनता पार्टी के किसी धरने प्रदर्शन या फिर विरोध प्रदर्शन में शामिल हुए थे। बात sachin pilot की भी करेंगे, इसी के साथ में बात करेंगे जयपुर बम ब्लास्ट को लेकर क्या कुछ अभी चल रहा है उन सभी पहलुओं पर। प्रदीप बिदावत हमारे साथ जुड़े हैं। प्रदीप जी, स्वागत है आपका। आ, आपने पिछले ही वीडियो में कहा था कि ये जिस तरह का मामला है jaipur सीरियल ब्लास्ट और जिस तरह की इसमें घटनाएं हुई हैं, तो यकीनन भारतीय जनता पार्टी इसको एक चुनावी मुद्दा बना सकती है। आज ऐसा ही कुछ हुआ। भारतीय जनता पार्टी ने छोटी चौपड़ पे इसको लेकर एक बड़ा धरना प्रदर्शन किया, लगभग बड़े नाम उसमें पहुंचे। cp joshi का बतौर प्रदेश अध्यक्ष ये पहला कोई प्रदर्शन था और उसमें उन्होंने बहुत सी चीजों को साधने की कोशिश की है।
जी
क्या सोचते हैं आप इस पूरे मामले पर?
सर, मैं आपको बता दूं कि जब जिलों वाली घोषणाएं की थी सरकार ने, तब मेरा कमेंट था, एक वीडियो में आप देख सकते हैं, मैंने कहा था कि कांग्रेस ने इसको मास्टर स्ट्रोक बताया है, लेकिन घोषणा बहुत जल्दी करेगी।
जी जी
बीजेपी एक मौके का इंतजार करेगी कांग्रेस की सारी घोषणाओं मेहनतों पर पानी फेरने के लिए।
हम्म पानी फिर जी
वो मौका बीजेपी को मिल गया है।
ठीक है,
ये जो फैसला आया है ये कोई छोटा फैसला नहीं है।
ठीक है,
इस फैसले से rajasthan सरकार मात्र बदनाम नहीं हुई है, भारत में न्याय व्यवस्था पर एक बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा हुआ है इंटरनेशनल जस्टिस कम्युनिटी में।
हम्म ठीक बात
और यह है भारत की आजादी के इतिहास के बाद इस तरह का फैसला आया है कि सभी आरोपी बरी हो गए।
जी
तो निश्चित तौर पर यह एक मौका मिला है बीजेपी को और बीजेपी उस मौके को
उसको बुनाने की कोशिश आज बीजेपी ने शुरू कर दी है।
बिल्कुल, लेकिन इसमें आप ये देखिए कि बीजेपी सिर्फ राजनीतिक बयानबाजी तक सीमित नहीं है।
जी
उन्होंने लोगों को कोई दर्द को और उनको उठाते हुए और एक्टिव मोड में आ गई है।
जी
जैसे आज अच्छी खासी भीड़ थी, हालांकि इसमें vasundhara raje का नहीं आना, उनकी टीम जरूर आई है पहुंच।
जी लेकिन उनके लोग, उनकी गुट के जो लोग थे, अशोक परनामी का पहुंचना कहीं ना कहीं संकेत है, कालीचरण सराफ का जाना कहीं ना कहीं संकेत है, हो सकता है vasundhara raje की निजी व्यस्तता ही हो। सबसे बड़ी बात, cp joshi के सामने जो एक चुनौती थी कि गुटबाजी को कैसे बैलेंस किया जाए भारतीय जनता पार्टी में, आते ही उन्होंने जिस तरह से एक धारदार तरीके से काम किया, वो rajendra rathore से पर्सनल मिले, satish poonia से पर्सनल मिले।
कुछ चीजें ऐसे भी है कि इसमें ऐसा भी देखा जा सकता है कि ये जो इशू है इस पे बीजेपी के लोग पीछे नहीं हटना चाहते।
जी हम्म
अगर गुटबाजी है भी तो इस इशू में नहीं दिखेगी।
जी
भारतीय जनता पार्टी की एक खासियत रही है कि कांग्रेस की जो गुटबाजी है वो हर इशू पे दिखती है, हर मुद्दे पर।
जी हम्म हम्म जी।
आप जिला कांग्रेस की बैठकें जब कवर करते हैं तो अक्सर अपशब्द तो छोड़िए, मारपीट तक की नौबतें अक्सर, और रिपोर्टर को एक्टिव मोड में रहना पड़ता है।
ठीक बात है। ठीक बात है।
बीजेपी में यह है कि सब एक सिस्टम के तहत चलेगा और जो भी है वो अंदरूनी अंदरूनी पकता है और बाद में एक परिणाम के रूप में आपको दिखता है।
जी।
वहां जो आपसी अदावत का प्रोसेस जो है वो फिजिकल रूप से नजर नहीं आता, जबकि कांग्रेस में यह सब कुछ डेमोक्रेटिक और आम तरीके से होता है।
ठीक बात है। हम्म। हम्म हम्म।
आपको याद होगा कि चंद्रभान बहुत पहले भरतपुर में बिना मीटिंग लेने पहुंच गए थे तो राजा जो खटक गई और उन्होंने जो है वो प्रतिक्रिया कर दी।
भरतपुर में एक बड़ा मामला हो गया था। विश्वेंद्र सिंह। <laughs> जी।
हालांकि बाद में वो कांग्रेस छोड़ी, फिर बीजेपी में गए, फिर कांग्रेस में आ गए।
हम्म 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 हम्म
ये अलग तरह का वो स्वैग है उनका। तो कांग्रेस और बीजेपी का ये बड़ा अंतर है।
हम्म।
अभी नेता प्रतिपक्ष को लेकर कल मीटिंग है,
जी।
जो प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए हैं उन्होंने एक गलती की है या जल्दबाजी, ये एक देखने वाली चीज है।
cp joshi. और वो ट्वीट इतना वायरल हुआ ना कि rajendra rathore को बधाइयां मिलने लगी हैं।
हाँ, उनको उपनेता प्रतिपक्ष लिखना था, लेकिन cp joshi अगर उनसे मिलने जा रहे हैं, प्रतिपक्ष नेता जो है वो आधिकारिक एक पद है जिसका दर्जा करीब कैबिनेट मिनिस्टर का होता है और सरकार का हिस्सा होता है निश्चित तौर पर।
जी। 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 हम्म हम्म हम्म। ठीक बात है।
कई कमेटीज में उनकी आ, की सदस्यता होती है और चूंकि प्रतिपक्ष के बिना डेमोक्रेसी की कोई अवधारणा नहीं है तो प्रतिपक्ष नेता एक बड़ा पद है।
हम्म।
और अब cp joshi का ये इशारा था या चूक थी या जल्दबाजी थी या वो आ, उनकी जो सोशल मीडिया टीम है उसकी चूक थी।
हम्म हम्म हम्म
यह छोटी चूक अपने अंदर ही हुई है।
हम्म। जी।
पद बहुत बड़ा है, cp joshi अब सिर्फ और सिर्फ एक सांसद नहीं है, वो जो कमल का निशान है उसे आगे लेके चल रहे हैं।
ठीक बात है। जी।
तो इस तरह की चूक से पहले cp joshi को सावधान रहना होगा।
शायद इस तरह की संभावनाएं और ज़्यादा तेज हो गई हों या फिर पहले से डिसाइड कर लिया हो पार्टी ने कि कल यह सब कुछ होना है, तो एक मैसेज दिया हो cp joshi ने इस तरह का।
नहीं, जब सिस्टमेटिक तरीके से करना है तो तभी होना चाहिए, परंतु मुझे लगता है कि ये एक चूक रही है उपनेता की जगह उन्होंने नेता प्रतिपक्ष लिख दिया।
जी। जी। खैर जो भी, rajendra rathore को फिलहाल बधाइयां मिल चुकी है और उनके समर्थकों में एक खुशी का माहौल है।
हाँ,
और
लेकिन जो दूसरे स्तर पे जो सेकंड लाइन जो है वो अब तैयारी जो कर रही है कि भाई उनको प्रतिपक्ष नेता का नाम मिलना चाहिए।
जी। जी।
जैसे हम कल जिक्र कर रहे थे, ज्ञानचंद पारख का जिक्र किया हमने, एससी अगर किसी को देते हैं एससी कम्युनिटी से jogeshwar garg का नाम है, satish poonia लाइन से बाहर नहीं है, तो अनिता भदेल हैं, एससी कम्युनिटी से आती हैं और काफी प्रभावी है विधानसभा में, तो वो एक्टिव मोड में है कि क्या उनका मामला साफ हो चुका है क्या, तो कई सारी चीजें हैं।
जी। जी। खुद satish poonia भी अभी उस लाइन से बाहर नहीं है। हम्म। जी। ठीक ठीक बात है। हम्म हम्म। हम्म।
लेकिन आज जो वो धरना प्रदर्शन हुआ उसमें सुमेधानंद सरस्वती का पहुंचना अपने आप में चौंकाने वाला है।
ठीक
सीएम प्रत्याशियों के जो नाम चल रहे हैं उसमें सुमेधानंद सरस्वती का नाम भी प्रमुखता से आ रहा है कि कई सारी जातीय समीकरण को वो साध सकते हैं। संत हैं बीजेपी का जो
एक जो विचारधारा है उसके बहुत ज्यादा करीब है।
विचारधारा बिल्कुल। तो ये एक ठीक चीज है। और सुमेधानंद सरस्वती को लेकर एक नेता ने पहले कहा भी है नागौर की एक सभा में कि उन्हें सपना आया था और इस तरह का। एक बयान मैं आपको मारवाड़ के नेता का बताना चाहूंगा, चंद्राज सिंह भी जो कभी कैबिनेट मिनिस्टर का दर्जा रखते थे vasundhara raje की पहली सरकार में, और उनका ये कहना है कि rajasthan में अगर कोई मुख्यमंत्री का दावेदार पहले नंबर पर है तो वो om marthure हैं।
जी। जी। जी।
उनको, उनकी जो ग्रुप के या समूह के लोग हैं वो rajasthan की राजनीति के चाणक्य कहते हैं, मौजूदा चाणक्य।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो उनका एक इंटरव्यू आया है जिसमें चंद्राज सिंघवी ने यह कहा है कि om marthure पहले नंबर पर है।
जी।
अश्विनी वैष्णव को लेके भी उन्होंने टिप्पणी की है, उन्होंने और भी नेताओं को, satish poonia को लेके भी टिप्पणी की है और कई सारा, तो वो इस तरह के अलग-अलग तरह की बातें बीजेपी में आ रही हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
लेकिन देखने वाली बात उसकी राइवल पार्टी में है, कांग्रेस में, तो ramlal jat जो हैं उनका बयान, उनका वीडियो सीधे तौर पर हमला करता है sachin pilot पर।
हम्म। ठीक बात है।
ashok gehlot sachin pilot के लिए नाकारा, निकम्मा और एक शब्द वो गुजरात चुनाव से पहले बोल गए, गद्दार, और अब जो शब्द आया वो आया दोगलापन।
हम्म, हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो ashok gehlot गुट के लोग जो हैं वो कहीं कसर नहीं छोड़ रहे हैं कि sachin pilot कोई गलती करे, आवेश में आए।
हम्म।
उन्होंने कहा है कि आप जो ramlal jat का बयान है वो है कि sachin pilot दो तरह के बयान देते हैं, स्थानीय कांग्रेस को घेरते हैं, स्थानीय कांग्रेस की सरकार को के ऊपर आरोप लगाते हैं और आलाकमान की तारीफ करते हैं, तो यह दोगलापन है।
जी। ठीक बात है।
हालांकि इस तरह की भाषा लोकतांत्रिक व्यवस्था में ठीक नहीं है, लेकिन कांग्रेस में ये अब आम हो चली है, क्योंकि यह भाषा खुद मुख्यमंत्री ने अपना ली थी।
जी। जी।
हालांकि
और ramlal jat तो बहुत करीब मंत्री माने जाते हैं ashok gehlot के, तो वही बात है।
जी बिल्कुल
एक खबर यह भी चल रही है rajasthan में कि अ, jaipur ब्लास्ट वाले पूरे मामले पर sachin pilot ashok gehlot को बैकफुट पर ले आए हैं, क्योंकि sachin pilot ने जिस तरह से इस पूरे मामले पर मोर्चा खोला और उसके बाद में आज सुबह ashok gehlot का ट्वीट आता है कि अ, हाई कोर्ट के फैसले को चुनौती दी जाएगी, सरकार सुप्रीम कोर्ट जाएगी, जो और अतिरिक्त महाधिवक्ता हैं उनकी सेवाएं समाप्त की जाती हैं।
जी, कल रात को निर्णय हो गया था।
अ, मीडिया ने, मीडिया ने इस पूरी, अ, मामले को sachin pilot से जोड़कर देखा कि sachin pilot जिस तरह से मुखर हुए हैं तो उसका कहीं ना कहीं असर हुआ है। ashok gehlot पूरी तरह से बैकफुट पर आ गए, एक तरफ से भाजपा हमलावर है, दूसरी तरफ से sachin pilot खुद मोर्चा खोले बैठे हैं। क्या सोचते हैं आप इस पूरे मामले?
सर, ये एक लीगल फैसला है, तो मैं आपको पहले दिन से कह रहा हूं कि इसमें न्याय पर कोई सवाल नहीं है।
जी। वही sachin pilot ने कहा था, उन्होंने जांच पर सवाल उठाया था, जांच अधिकारियों पर सवाल उठाया था और उन्होंने स्पष्ट कहा कि किसी ने तो बम ब्लास्ट किए होंगे।
तो जी नहीं, जांच अधिकारियों वाला भी यह है कि उन्हीं जांच अधिकारियों की जांच पर लोअर कोर्ट सजा देता है।
जी। हम्म।
जांच अधिकारी कोर्ट में तथ्य प्रस्तुत नहीं करता है, जांच अधिकारी सबमिट करता है न्याय विभाग के माध्यम से।
जी। ठीक है।
rajasthan में न्याय विभाग का मुखिया कौन है, मंत्री कौन है?
ashok gehlot, ashok gehlot।
जो डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस है उसके मुख्यमंत्री ashok gehlot ही उस विभाग के मंत्री हैं।
जी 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 जी।
तो ashok gehlot की चूक ये रही है कि उन्होंने बहुत ज्यादा विभागों का बोझ अपने ऊपर ओढ़ लिया है।
फाइनेंस उनके पास है।
rajasthan में जो आपके गैंगवार हो रहे हैं, यूपी से भागे हुए अपराधी, पंजाब से भागे हुए अपराधी, हरियाणा से आए हुए अपराधी अगर यहां शरण ले रहे हैं, पकड़े जा रहे हैं, तो उसकी वजह है कि rajasthan में एक परमानेंट, rajasthan भौगोलिक लिहाज से देश का सबसे बड़ा राज्य है।
जी जी।
यहां गुजरात की सीमा टच होती है, मध्य प्रदेश की होती है, यहाँ पे उत्तर प्रदेश, दिल्ली, अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगता है।
यहाँ तक कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगता हुआ प्रदेश है जहां विशेष सुरक्षाओं की जरूरत है।
ऐसे में एक ऐसे मंत्री की आवश्यकता एक गृह और न्याय विभाग के लिए है
जी। और ऐसे प्रदेश का तो जो इंटेलिजेंस है वो जी
जो बजट भी आप पेश करेंगे, कानून व्यवस्था भी आप देखेंगे, इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट आईटी भी आप रखेंगे, आप सूचना जनसंपर्क भी आप करेंगे। तो इसमें क्या है कि पूरा बोझ एक व्यक्ति पे आ गया।
जी।
आप ये दिल्ली में देखिए, केजरीवाल ने अपने पास कोई विभाग नहीं रखा है, जो विभाग मुख्यमंत्री के लेवल के हैं वही रखे हैं।
ठीक है।
उसके अलावा उन्होंने काम को डिसेंट्रलाइज कर दिया। तो काम को सेंट्रलाइज जहीं भी, जहां भी किया जाता है वहां ऐसी खामी नहीं। ये एक बहुत बड़ा ब्लंडर है, बहुत बहुत बड़ा ब्लंडर है, जिसने rajasthan ही नहीं, लोग rajasthan को नहीं जानते, अमेरिका में बैठे हुए लोग जो जुडिशियल सिस्टम की बात करते हैं, क्योंकि टेररिस्ट अटैक कहीं भी होता है पूरी दुनिया में चर्चा का विषय बनता है।
जी। ठीक बात है। जी।
इस केस को मैं आपको एक बार फिर से याद दिलाना चाहूंगा कि केस खुलता है बाटला हाउस एनकाउंटर से।
जी।
बाटला हाउस एनकाउंटर में जो एक आतंकी पकड़ा गया था, उसने बताया था कि हमने सीरियल ब्लास्ट किए पांच जगह, जिसमें सूरत में हुआ था, जिसमें फैजाबाद में हुआ था, दिल्ली में उनका ये चल रहा था, ये rajasthan में उन्होंने ब्लास्ट किया था। तो ये सारा उस व्यक्ति के कहने पर या उस व्यक्ति के इनपुट्स पे rajasthan में कार्रवाई हुई। तो अब पैरवी जो है वो 19 का जो फैसला आता है उस तक पैरवी हुई है। उसके बाद जो पैरवी में ही नहीं गए हैं जो अतिरिक्त महाधिवक्ता हैं और कहते हैं कि लिखित में जवाब भिजवा दिए थे और तमाम तरह के उनके बयानात जो आए हैं। लेकिन जो डिपार्टमेंट हैं, आप देखिए कि जो सेक्रेटरी ऑफ होम हैं, अभी अभय कुमार सिंह हैं, वो उस डिपार्टमेंट के हेड हैं।
जी। सीनियर आईएएस हैं।
बिल्कुल। उस डिपार्टमेंट में rajasthan rajasthan में करीब 25 से 26 का स्टाफ बैठता है और पिछले 15 साल में सबसे बड़ा केस इसे माना जा सकता है जिसमें 4 लोगों को कैपिटल सेंटेंस का कन्विक्शन, कैपिटल सेंटेंस की सजा हुई है और हम उसकी, सरकार उसकी मॉनिटरिंग नहीं कर रही है, तो ये सरकार का फेल्योर है और कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी ही नहीं, चूंकि विभाग के मंत्री ही खुद मुख्यमंत्री हैं, तो जवाब क्या दिया जाए।
जी। जी।
आप ये देखिए, संजीवनी वाला जो मामला चल रहा है उसमें ashok gehlot, गजेंद्र सिंह शेखावत लगातार हमलावर हैं।
गजेंद्र सिंह शेखावत जब मानहानि का दावा पेश करते हैं दिल्ली में, या लोकेश शर्मा के ऊपर आरोप हैं, तो वहाँ कौन कौन वकील, कितने बड़े बड़े वकील जाके खड़े हो रहे हैं, और इस केस में आपके द्वारा अपॉइंट किए हुए लोग ही नहीं जा रहे।
जी। जी। जी।
तो यह है rajasthan के जो सात से आठ करोड़ लोगों की अस्मिता है, उनके भीतर जो न्याय और व्यवस्था की प्रति जो उम्मीद है, आम जन में विश्वास, अपराधियों में डर, तो इन सारी चीजों को देखने की जरूरत है। ये ये मजाक नहीं चल रहा है। अगर डेमोक्रेसी है तो आप सिर्फ बातें करके चीजें नहीं चला सकते, आपको एग्जीक्यूट करनी होगी चीजें। उन जो अस्सी लोग मारे गए हैं, इकहत्तर लोग मारे गए हैं, लोग घायल हुए हैं, उन लोगों को, उन लोगों के परिवार फिर से ट्रॉमा में हैं, और वो लोग मारे गए तो उनको किसने मारा?
ठीक बात है।
री इन्वेस्टिगेशन के ऑर्डर हैं, अब हम सुप्रीम कोर्ट जाएँगे, आप हाई कोर्ट में यहीं थे ना।
हम्म। ठीक बात
तो ये sachin pilot इसमें एक स्टेप आगे रहे हैं निश्चित तौर पर।
जी।
और sachin pilot ने जो बयान दिया, ashok gehlot को भी टाइम लगा, लेकिन बयान आया है और बहुत अच्छा रहेगा, बहुत बहुत अच्छा रहेगा कि सरकार अपनी गलती सुधारे। लेकिन ये एक ऐसा दंश, एक ऐसी कालिख rajasthan के माथे पर पुती है कि rajasthan जो न्याय अमन चैन के लिए पहचाना जाता था, आज ऐसी स्थिति में आ गया है कि
हम्म हम्म। जी जी। क्या लगता है कि सरकार का जो जिले बनाने का फैसला था और उसे भुनाने की कोशिश थी, उस पर ये मुद्दा कहीं ज्यादा भारी पड़ेगा, सीरियल ब्लास्ट?
बिल्कुल जिले बनाने से आपके अंदर क्या विश्वास पैदा हुआ? जिले की घोषणा हुई है, जिले बने नहीं है अभी।
हम्म हम्म हम्म।
सब जिले बनाने के बाद कौन प्रभावित होगा?
लेकिन ये सब कुछ हो गया, हो चुका जी।
ये हो, हो गया ना कि भाई आपका जो व्यवस्था है वो कैसी है।
अब आप भले ही
फिर तो आप जिले बना के भी व्यवस्था अगर ऐसी ही रखने वाले हैं तो फिर यही चलने दीजिए।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये सारा एक लोगों के मन में गुस्सा बहुत है और बीजेपी इस चीज को आगे लेके जाएगी निश्चित तौर पर, जिस तरह का अंदाज हमने आज देखा है।
आज मैसेज काफी हद तक cp joshi को जिस काम के लिए यहाँ बुलाया गया, आप देखिए कालीचरण सराफ वहां पहुंचते हैं, आप देखिए अशोक परनामी वहां जाते हैं, तो साफ साफ है कि vasundhara raje के खेमे के द्वारा उन्हें स्वीकार कर लिया गया और वो जिस तरह से
नहीं, इस मामले में खेमाबंदी नहीं होगी, इस मामले में निश्चित तौर पर खेमाबंदी नहीं होगी।
जी
आप जो पूछना चाह रहे हैं उसको मैं एक लाइन में कंक्लूड कर दूँ कि कांग्रेस इस मुद्दे पर अगर पार्टियों के हिसाब से देखें, क्योंकि मुद्दा पार्टियों का नहीं है, मुद्दा इस देश की न्यायिक अस्मिता का है जो rajasthan से खोई है।
जी ठीक बात है,
इंटरनेशनल कम्युनिटी क्या बात कर रही है rajasthan को लेके, मुद्दा अगर आप पॉलिटिकली इसको जानना चाहते हैं तो वो है कि बीजेपी इस मुद्दे पे एकजुट है इसके खिलाफ, और कांग्रेस इसके पक्ष या खिलाफ कहां है यह पता नहीं है।
ये बड़ी बात है, ये बड़ी
sachin pilot की अलग धारा है, ashok gehlot की अलग धारा है। ashok gehlot चूंकि सरकार के नाते उनके जो भी फैसले अब हुए हैं वो ठीक हैं, लेकिन जो मॉनिटरिंग होनी चाहिए थी, जो डिपार्टमेंट ऑफ प्रोसिक्यूशन जो है उसको जो एग्जीक्यूशन करना चाहिए था वो नहीं किया।
cp joshi को एक बना बनाया मुद्दा मिल गया और उसे उन्होंने एक अच्छी तरीके से सरवाइव किया आज के पूरे।
बना बनाया मुद्दा प्रतिपक्ष में तो आप को मुद्दे सरकार के लूप होल ही देखने पड़ते हैं, तो ये आपको मिला है।
जी दिलवा देते हैं। अब मैं एक और <clears throat> बात यह थी कि cp joshi के अध्यक्ष बनने के बाद में एक जो नोटिस करने वाली चीज़ है कि तय बात है कि बहुत से अलग अलग नेताओं की अलग अलग गतिविधियां बढ़ी हैं, घटी हैं, और ये किसी भी प्रदेश अध्यक्ष के साथ में होता है। अरुण चतुर्वेदी उसके बाद में एक साथ फ्रंट पर आ गए हैं। satish poonia के पूरे कार्यकाल में उनको जिस तरह से बैकफुट पर रखा, या फिर वो ना तो मीडिया में थे ना वो धरातल पे थे, कहीं भी अरुण चतुर्वेदी या फिर एक तरह से ठंडे बस्ते में डालना जिसे कहते हैं, लेकिन जैसे ही cp joshi की ताजपोशी हुई या फिर उनकी घोषणा हुई, उसके बाद अरुण चतुर्वेदी लगातार, चाहे आज का धरना प्रदर्शन हो, cp joshi का ताजपोशी का वो दिन हो जब वो पदभार ग्रहण किया था, या फिर उन्होंने एक अलग से मुद्दा छेड़ रखा है jaipur को उत्तर दक्षिण में बांटने का, उस पूरे मुद्दे को नेतृत्व देना हो, तो अरुण चतुर्वेदी को लेकर एक बड़ी
जी जी। जी जी। 2008 का जो विधानसभा चुनाव बीजेपी बुरी तरह हारी, बुरी तरह लोकसभा का चुनाव हारी थी, जिसमें सिर्फ चार सीटें सिमट गई थी।
जी।
om marthure हटा के,
एक दूसरी बात एक और मैं ऐड कर दूं, ऐसे इनपुट आ रहे हैं कि कल जो भाजपा की बैठक होगी, मीटिंग होगी, उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस अरुण चतुर्वेदी करेंगे। इससे पहले कभी उन्हें प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए, इस तरह की गतिविधियां करते हुए कभी देखा?
मैं वही कहना चाह रहा हूं, अगर वहां से अगर पंद्रह साल पीछे से अगर अपन देखें तो बीजेपी ने जब सरकार गंवाई और केंद्र में भी उनकी पच्चीस में से सिर्फ चार सीटें गई थी, जिसमें झालावाड़ के सांसद जीते थे, जिसमें चूरू के जीते थे, जिसमें बीकानेर से जीते थे अर्जुन मेघवाल, और जिसमें जालोर से देवजी पटेल जीते थे।
जी।
उसके बाद अरुण चतुर्वेदी बीजेपी की मुख्यधारा में आए rajasthan में और अध्यक्ष बनाए गए। अरुण चतुर्वेदी के पास लगातार चार साल अध्यक्ष रहने का अनुभव है।
जी।
अभी मौजूद जितने भी अध्यक्ष हैं उसमें दो लोग ऐसे हैं, एक अशोक परनामी है, एक अरुण चतुर्वेदी हैं।
हम्म, हम्म।
तो इनके और cp joshi युवा हैं, सैंतालीस साल के हैं, तो युवा जोश प्लस अनुभव का एक मिक्सचर बीजेपी कर रही है, इसलिए अरुण चतुर्वेदी भी आगे आए हैं, आज अशोक परनामी भी थे।
हम्म, हम्म।
तो ये लोग, satish poonia बिल्कुल पीछे हो गए हैं, देखना है उपनेता की कल घोषणा हो सकती है, तो हो सकता है कि उसमें satish poonia का नंबर आ जाए।
satish poonia कहीं पीछे? जी, जी।
तो ये है कि बीजेपी अभी अभी जब तक कि आपसी कॉन्फ्लिक्ट खड़े नहीं हो, जब तक कि रायता नहीं फैले, तब तक तो एक है ही।
जी, जी।
लेकिन इनको चूंकि प्रतिपक्ष में कहते हैं ना कि संगठन का आधार कमजोरी होता है, आप सत्ता में हैं तो बिल्कुल राइवलरी चलती है, और आप अगर सत्ता में नहीं है तो फिर आप मिलके चलते हैं, तो वही है।
तो तय है कि अरुण चतुर्वेदी फिर से एक बड़ी भूमिका में हो।
क्योंकि satish poonia के कार्यकाल में कोई भी सेकंड लाइन सेकंड नंबर का नेता नहीं था, देखा जाए तो। satish poonia सर्वे सर्वा थे पार्टी में, लेकिन कोई ऐसा लीडर नहीं था जो पार्टी लाइन से। cp joshi शायद वो गलती नहीं करेंगे, वो चार चेहरे रखेंगे, क्योंकि satish poonia के
उन्होंने यही मैसेज देने की कोशिश भी की है। उन्होंने वो vasundhara raje के ट्वीट को भी रिट्वीट कर रहे हैं, गजेंद्र सिंह शेखावत से मिलना है, चाहे वो व्यक्तिगत तौर पर rajendra rathore के घर जाकर मिले, satish poonia से भी उन्होंने मुलाकात की।
बिल्कुल बिल्कुल, तो वो लेके चलने वाली बात है, और cp joshi इसमें अभी सधे हुए कदमों से चल रहे चल रहे हैं निश्चित तौर पर, लेकिन satish poonia अकेले पड़ गए थे और उनकी जो टीम काम कर रही थी ना, उन्होंने एक पैरेलल टीम खड़ी कर दी थी।
जी। जी।
मैंने आपको बताया ना, एक ट्विटर अकाउंट वेरीफाइड चल रहा है ऑफिस ऑफ satish poonia, जबकि उनका office of satish poonia Bharatiya Janata party का कार्यालय था।
ठीक बात है।
ठीक है, वो मीडिया मैनेज कर रहा है, वो और चीजें कर रहा है, तो वो भारी पड़ी है satish poonia के लिए निश्चित तौर पर।
जी जी जी, ठीक बात है। तो आ, आज बहुत सारे मुद्दों पर आ, हमने वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विश्लेषक प्रदीप बिदावत के साथ में चर्चा की। कल जैसे ही आ, कुछ सियासी समीकरण बदलेंगे, आ, कुछ समीकरण करवट बदलेंगे, आपके साथ में फिर जुड़ेंगे। बने रहिए thinQ360 के साथ। धन्यवाद।